सिरमौर के गौरव सैनी बचपन से ही कला के प्रति दिलचस्पी बनाए हुए थे। मॉडर्न एब्स्ट्रैक्ट आर्ट में गौरव सैनी द्वारा निर्मित कृतियों की प्रदर्शनी कांगड़ा कला संग्रहालय में लग चुकी है। दो दिवसीय कला प्रदर्शनी का शुभारंभ बीडीओ धर्मशाला अभिनीत कात्यायन ने किया। गौरव सैनी इससे पहले शिमला सहित अन्य क्षेत्रों में अपनी कृतियों की प्रदर्शनी लगा चुके हैं। गौरव ने बताया कि हर कृति में अलग अलग सोच उकेरी जाती है। बीटेक कर चुके गौरव का कहना है कि उनके परिवार में कोई भी पेंटिंग नहीं बनाता, लेकिन उन्हें बचपन से ही कला के क्षेत्र में रुचि थी, जिसके चलते उन्होंने पेंटिंग बनाना शुरू किया।
देखिए ये एब्स्ट्रैक्ट आर्ट से संबंधित एक कला प्रदर्शनी जो है वो गौरव सैनी जी हैं। सिरमौर से नाहन से ये आए हैं और इनकी जो है यहाँ पर ये कला प्रदर्शनी का जो है वो आयोजन किया गया है। तो आज इसी के संदर्भ में आ, मैं जो है यहाँ पे प्रदर्शनी का उद्घाटन भी करने आया था और इनसे बातचीत करके ये भी जानना चाह रहा था कि ये किस प्रकार इस कला से जुड़े हैं। देखिए हम कांगड़ा में ऐसी कई जो कलाएँ हैं जो कि हमें देखने को मिलती हैं, जिनमें कि मुख्य तौर पर कांगड़ा पेंटिंग्स थी या बैम्बू से जो कुछ कलाकार कार्य करते हैं और विभिन्न उत्पाद बनाते हैं वो हुई, या जैसा कि बावड़ियों की चर्चा की जा रही है तो ये घराट हो गए। इस प्रकार के कांगड़ा में बहुत सारी चीज़ें हैं जिससे कि लोग जुड़े हुए हैं। तो हमने धर्मशाला ब्लॉक में पहले भी बैम्बू से जो उत्पाद बनते हैं उन पर भी कार्य किया है, दिव्यांगजनों के साथ भी हमने कार्य किया है और उनको भी अब हम जो है कांगड़ा पेंटिंग सिखा रहे हैं। तो इसी कड़ी में आज मैं इन जो कलाकार हैं इनसे मिलने आया था गौरव जी से, ताकि हम इनको भी अपने इस कार्य में किस प्रकार जोड़ सकें, इनकी कला को भी हम जो है आगे बढ़ा सकें और यहाँ के बच्चों को जो है उसको भी एब्स्ट्रैक्ट आर्ट के बारे में जानकारी दी जा सके। इस बारे में ही आज हमने जो है चर्चा की है।